क्या आप सिविल जज, सेशन जज, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज बनना चाहते हैं? तो DKDubey.COM ऐप जरूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर से। हमारी ऐप के स्टोर सेक्शन में आपको मिलेंगे हिंदी, इंग्लिश, मिक्स लैंग्वेज के courses for all judiciary exams, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं Afghanistan की, और Afghanistan की ऐसी चर्चा जिसके विषय में मैं लगातार पिछले लंबे समय से कहता आया हूं, और मैं ये कहता रहा हूं कि Afghanistan की ये जो दशा है, इस दशा में मुख्य भूमिका अमेरिका की है, यानी कि यूएसए की है। ऐसा लोगों का विचार था कि यूएसए हार रहा है, ऐसा लोगों का विचार था कि यूएसए भाग रहा है, ऐसा लोगों का विचार था कि यूएसए इसमें उसको मुंह की खानी पड़ी। बाइडन प्रशासन इस बात के लिए अपने ही देश में विरोध भी झेल रहा है और इतना खतरनाक विद्रोह झेल रहा है कि बाइडन की सरकार गिर भी सकती है। ये भी संभव है कि उनके खिलाफ महाभियोग लाने की व्यवस्था हो जाए, या ट्रंप लगातार उनके खिलाफ इस समय चल रहे हैं। मैंने पहले भी कहा है कि बाइडन को इस समय हटाना ट्रंप के लिए उचित नहीं है, क्योंकि कमला हैरिस अपने आप बैठ जाएगी। और इसलिए अब जो अगले सीनेट के और कांग्रेस के चुनाव होने वाले हैं, उन चुनाव के बाद अगर डेमोक्रेट्स डाउन होते हैं तो ही रिपब्लिकन उनके खिलाफ महाभियोग लाने वाले हैं और उनको पद से हटाकर पुनः चुनाव में जाने वाले हैं, ऐसा लगता है। खैर, बाइडन इतना सब कुछ झेलने के बावजूद क्यों आखिर चुपचाप बैठे हुए हैं? और अब जो उन्होंने कल घोषणाएं की वो तो एकदम ताज्जुब की बात है, यानी कि पूरा विश्व समुदाय उसको झेल पा रहा है कि नहीं झेल पा रहा है ये पता नहीं, लेकिन ये तो सच है कि इस मामले में इंटरनेशनल कम्युनिटी लगातार अनएक्सपेक्टेड घोषणाएं करती जा रही है। इंटरनेशनल असिस्टेंस की बात हो रही है Afghanistan में। ये भारत इतने सारे मिसगिविंग्स के बावजूद, इतने सारे गलत काम करने के बावजूद तालिबान के ख़िलाफ़ देश में विद्रोह पैदा हो गया है। महिलाएं रोड पर उतर आई हैं, महिलाएं लगातार प्रदर्शन कर रही हैं, और इसके बावजूद तालिबान उन उस देश में जो कर सकता है गलत, यानी कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट के जो नियम हैं उन नियमों के खिलाफ जो गलत कर सकता है, जितना कर सकता है, अपने को बचाने की कोशिश करता है, लेकिन मूल मानसिकता के अनुसार वो कार्य कर रहा है। मूल मानसिकता के अनुसार का मतलब है कि उन्होंने जैसे महिलाओं के लिए कहा कि तुमको बुर्का पहनना ही पड़ेगा, महिला और पुरुष साथ-साथ नहीं पढ़ सकते, साथ-साथ घूम नहीं सकते, और अगर महिला को घर से निकलना है तो एक पुरुष के साथ ही घर से निकल निकलेगी। क्यों? क्योंकि Afghanistan का नया निज़ाम ये जानता है कि मुस्लिम कैरेक्टर क्या है, महिलाओं के प्रति मुस्लिम भावना क्या है, उसका इंटेंशन भी महिलाओं को बचाना ही होगा, नो डाउट। क्यों, कैसे बचाना होगा? क्योंकि उनको मालूम है कि मूल इस्लामिक कैरेक्टर कैसा है, महिलाओं के प्रति कैसा भाव रखता है। महिला अकेली जाएगी तो उनको मालूम है कि उनके तालिबानी विद्रोही और जो वहाँ का जो इस्लामिक कैरेक्टर है उसके अनुसार महिलाओं का क्या हाल होने वाला है। इसका मतलब ये हो गया कि वो चाहते हैं कि कोई पुरुष साथ में आए ताकि महिला के साथ किसी प्रकार का कोई इस्लामिक दुर्व्यवहार न हो पाए। ये ये अच्छा इंटेंशन मैं कहता हूँ कि तालिबानियों का है, लेकिन इस इसी बात को अगर हम दूसरे रिवर्स सिस्टम में देखें तो ये है कि तालिबानी सरकार ये मान चुकी है कि वो महिलाओं को सुरक्षा देने में सक्षम नहीं है, वो महिलाओं को सुरक्षा नहीं दे सकते, यानी कि महिलाओं को अपना सुरक्षा गार्ड, घर का कोई मेल व्यक्ति साथ में लेकर चलना पड़ेगा, तभी वो सुरक्षित हैं। अदरवाइज़ इस्लामिक कैरेक्टर के अनुसार वो कितनी भी सरकार अच्छी चलाए वो बचा नहीं सकता। ऐसा ऐसा तालिबान का मुझे लगता है कि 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 ओपन एक्सपेक्टेशन है। अब सब कुछ ठीक है, लेकिन ह्यूमन राइट के नाम से पूरा विश्व समुदाय अब कैसा उल्टा गेम खेलने को तैयार है, ये आप देखिए। मैं आपको दो तीन रेमेडी बताता हूँ। दो तीन रेमेडी ये है कि अगर Afghanistan में उनको लगता है कि तालिबान की सरकार बैठने के बाद वहाँ पर ह्यूमन राइट का कुछ नहीं हो सकता, वहाँ के महिला पुरुषों महिला पुरुष के खिलाफ लगातार जो हो रहा है वो होता रहेगा और बस्ट बस्ट और और बस्ट पोजीशन में चला जाएगा। ऐसी सिचुएशन में जब सरकार वहाँ बैठने की सिचुएशन में ना हो, यानी कि पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं बन सकती, तो फिर हमारे पास यूएनओ में एक रेमेडी है। वो रेमेडी ये है कि हम ट्रस्टीशिप काउंसिल को वो कंट्री पकड़ा देते हैं। विश्व की पीस कीपिंग फोर्सेस उस कंट्री में घुसती हैं जहां पर विद्रोह चल रहा है, जहां इस प्रकार की कार्रवाई चल रही है, और उसको पीस कीपिंग फोर्सेस के द्वारा कब्जा करवाकर फिर ट्रस्टीशिप काउंसिल को दे दिया जाता है। ट्रस्टीशिप काउंसिल में पांच परमानेंट मेंबर होते हैं। अगल बगल का कोई एक ऐसा देश जो उस देश की अच्छी सिचुएशन जानता हो, उसको वहाँ एडमिनिस्ट्रेटर बैठा बनाकर बिठा दिया जाता है। और फिर जैसे जैसे पॉलिटिकली स्टेट नॉर्मल होता जाता है, उसके बाद सत्ता वहाँ धीरे धीरे छोड़ दी जाती है। आपके पास इलस्ट्रेशन है साउथ अफ्रीका और नामीबिया का। नामीबिया को ट्रस्टीशिप काउंसिल को दे दिया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद। साउथ अफ्रीका को उसका एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया था। साउथ अफ्रीका बगल का कंट्री था और नामीबिया में उस समय विद्रोह चल रहा था, यानी कि कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट वहाँ बैठने में सक्षम नहीं थी।
बाद में सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद भी वो प्रकरण चालू रहा, तो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जो नई ट्रस्टीशिप काउंसिल बैठी उसने कहा कि अब देश स्टेबल हो गया है, आप उस देश को छोड़िए। उस देश को छोड़ने से साउथ अफ्रीका ने मना कर दिया था और ये कहा था कि हमने जो लीग ऑफ नेशंस था, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जो ऑर्गेनाइजेशन बनी थी उसकी ट्रस्टीशिप काउंसिल से इसको लिया था, और अब जो नई trusteeship council second world war के बाद यूएनओ बनने के बाद बनी है उसको कोई अधिकार नहीं है कि वो हमसे खाली करवा दे। आपको याद होगा कि वो मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस गया था और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने कहा था कि जो नई ट्रस्टीशिप काउंसिल है यूएनओ की वो लीग ऑफ नेशंस की ट्रस्टीशिप काउंसिल का ही सक्सेसर है, इसलिए नई ट्रस्टीशिप काउंसिल आप उसको खाली करवाना चाहती है तो आपको खाली करना पड़ेगा। साउथ अफ्रीका ने जब उस पर मना किया तो फिर सिक्योरिटी काउंसिल ने उस पर स्टेप लेने की धमकी दी और कुछ पीस कीपिंग फोर्सेस वहाँ भेजने की व्यवस्था भी की। उसके बाद साउथ अफ्रीका ने, ने नामीबिया को छोड़ा था। मैं सिर्फ ये इलस्ट्रेशन इसलिए आपको बता रहा हूँ कि अगर किसी देश में इस प्रकार जैसे Afghanistan में सरकार बैठी है, इस प्रकार की सरकार बैठती है तो उसकी रेमेडी ट्रस्टीशिप काउंसिल है। अब यहाँ पर वो रेमेडी देने की बजाय यूएस और जो पश्चिमी देश हैं वो दूसरी रेमेडी देना चाहते हैं। क्या रेमेडी दी है उन्होंने? अभी जेनेवा में कल एक बैठक हुई, बैठक यूएस भी उसमें शामिल हुआ, Afghanistan पर उस पर चर्चा हुई। अफगानी ये इंटरनेशनल कम्युनिटी की बैठक थी, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस कैसे दी जाए वहाँ पर। इसमें एक बिलियन डॉलर की एड, आप सोच सकते हैं कि एक बिलियन डॉलर की एड, ये कोई और नहीं कह रहा, ये अफगान मीडिया ने प्रचारित किया है कि एक बिलियन डॉलर की एड Afghanistan में ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर देना चाहते हैं। किसको? तालिबान को देना चाहते हैं क्या? तालिबान को तो घोषणा नहीं कर सकते, तो वहाँ की जनता को देना चाहते हैं क्या? जनता को कैसे देंगे? दूसरा, यूएस ने सेपरेट अनाउंसमेंट किया एडिशनल 64 मिलियन डॉलर की एड। एक तो वर्ल्ड एड है एक बिलियन डॉलर की, दूसरी 64 मिलियन डॉलर की यूएस एड देगा। अब आप सोच सकते हैं कि यूएस जो वहाँ से भाग रहा है, यूएस वहाँ से निकाला गया है, यूएस की इतनी इतनी ज़्यादा बेइज्जती हो गई है कि बाइडेन प्रशासन इस समय खतरे में आ गया है। फिर भी यूएस उसको 56 बिलियन डॉलर मिलियन डॉलर की एड देने जा रहा है और वर्ल्ड कम्युनिटी को वो वो कन्विंस कर लिया है कि एक बिलियन डॉलर की आप एड दें। अब इस बात का हवाला देते हुए उसने क्या कहा कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम में जो जो ऑलरेडी उसने अनाउंस किया है वो ये कहा है कि Afghanistan में 97 परसेंट पॉवर्टी आ गई, यानी कि गरीबी है। इस गरीबी से निपटने के लिए आपको फूड, मेडिसिन और जो वहाँ व्यापार करने की व्यवस्था है, वो करनी पड़ेगी, ऐसा यूएनडीपी ने कहा। अब देखना, देखने की बात यह है कि जब पुरानी सरकार बैठी थी, यानी कि अशरफ गनी की सरकार बैठी थी, यूएस असिस्टेंस से चल रही थी, उस सरकार के दौरान भारत ने भी, मनमोहन सिंह सरकार भारत में बैठी, मनमोहन सिंह सरकार ने खूब एड दिया। हालांकि शुरुआत वाजपेयी सरकार ने की थी, लेकिन वो बचकर कर रहे थे। मनमोहन सिंह सरकार ने खूब एड देना, मतलब एकदम दरवाज़ा खोल दिया और लगभग तीन बिलियन डॉलर की एड भारत सरकार ने उनको दे दी। उनके रोड्स बनाए, उनके स्कूल बनाए, उनके डैम बनाए, उनकी पार्लियामेंट को भारत ने बनाया और बहुत कुछ उनके, उनके हॉस्पिटल्स भारत ने बनाए। ये एड भारत लगातार अभी पीछे तक देता रहा जब तक तालिबान वहां नहीं बैठ गया। अब एस जयशंकर से भी ये बात पूछी गई, भाई जब विश्व कम्युनिटी वहां पर पैसा देना चाहती है तो एस जयशंकर से पूछा गया कि भाई आप बताएं। उनका कहना है कि अभी हम वॉच कर रहे हैं। मैं पहले भी कह चुका हूं कि वाजपेयी सरकार की सिंपल पॉलिसी थी और वो पॉलिसी थी कि हम Afghanistan के अंदर तालिबानियों को किसी प्रकार से रिकॉग्निशन नहीं दे सकते। लेकिन उस पॉलिसी पर मनमोहन सिंह तो चले, पर मुझे नहीं लगता कि मोदी जी उस पॉलिसी पर चलने वाले, क्योंकि मोदी जी समय के अनुसार नेशन फर्स्ट सिद्धांत देखेंगे, लेकिन सिद्धांतों पर स्ट्रेस कम और नेशन फर्स्ट, भारत की, भारत का भला किसमें है, उनको रिकॉग्नाइज करने में भारत का भला है, उनको एड देने में भारत का भला है, Afghanistan में तालिबानियों को संतुष्ट करने में भारत का भला है या तालिबानियों से लड़ने में भारत का भला है, ये वो ज़रूर देखेंगे। इसलिए एस जयशंकर का ये जो स्टेटमेंट आया ये बिल्कुल क्लियर स्टेटमेंट नहीं है जिसमें ये कहा जाए कि नहीं ये तो तालिबानियों को हम रिकॉग्नाइज नहीं करते, ये हमारा पुराना फार्मूला है, ये हमारी पिछले 20 साल की या पिछले 30 साल की नीति है, ऐसा उन्होंने नहीं किया। खैर मैं वहीं पर आता हूँ कि यूएस और ये जो वेस्टर्न कंट्री 1.56 बिलियन डॉलर की मदद करना चाहते हैं, इंक्लूडिंग यूएस डायरेक्ट मदद, तो ये आखिर कैसे करेंगे? ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर कहते हैं, ह्यूमन राइट्स के लिए कहते हैं, वहाँ फूड सप्लाई करना चाहते हैं, वहाँ रोजगार पैदा करना चाहते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि Afghanistan में अगर तालिबान का कब्जा हो गया है, वहाँ उन्होंने सरकार बना ली है, वहाँ सिस्टम हैक कर लिया है, तो आखिर ये मदद जाएगी कैसे? ये मदद क्या डायरेक्ट लोगों को देंगे? ऐसा कोई मैकेनिज्म है क्या यूएस के पास कि किसी भी देश में या वर्ल्ड कम्युनिटी के पास कि किसी भी देश में उस देश की सरकार की इच्छा के बगैर वहाँ सीधा इन्वेस्टमेंट किया जा सके या सीधा लोगों को मदद की जा सके? मैं आज तक तो जानता नहीं हूँ कि ऐसी कोई मैकेनिज्म है। दूसरा, जो भी सरकार बैठती है उस सरकार के थ्रू ही मदद की जाती है। तो सरकार तो तालिबान की बैठी हुई है और तालिबान को पूरा विश्व टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बता रहा है, हक्कानी नेटवर्क उनके साथ मिलकर सरकार बना रहा है और हक्कानियों में मोस्टली यूएस वांटेड हैं। जो सरकार में बैठे हैं उसमें से 80 परसेंट राजनेता, तैंतीस में से लगभग 25 राजनेता उनके जो मिनिस्टर्स बने हैं वो सब के सब यूएस वांटेड हैं या यूएनओ वांटेड हैं और इंटरनेशनल टेररिस्ट घोषित किए जा चुके हैं। तो अब मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि आखिर यूएस या वेस्टर्न कंट्री किस माध्यम से मदद करना चाहते हैं। जो जितना मैं समझ पाया वो मैं आपको बताता हूं। मैंने पहले भी कहा है कि ये जो पूरा षड्यंत्र चल रहा है Afghanistan में, ये एक्चुअली यूएस की हार नहीं है, जनता वहाँ की समझ पाए या ना समझ पाए, ये उनकी स्ट्रैटेजी का पार्ट है। ताल-, तालिबान का वहाँ बैठना और पच्चीस हज़ार तालिबानी आतंकवादियों के द्वारा पूरे देश पर कब्जा किया जाना और यूएस असिस्टेड फोर्सेस या वहाँ पर जो आ, नाटो की फोर्सेस पड़ी हैं उन फोर्सेस से मुकाबला करने की क्या शक्ति है तालिबानियों में या थी तालिबानियों में? मुझे नहीं लगता कि नाटो फोर्सेस से लड़ने की शक्ति तालिबान में थी या यूएस फोर्सेस से लड़ने की शक्ति तालिबान में थी। हाँ, ये समझ सकते हैं कि यूएस चला गया होता, वो बिल्कुल देश खाली कर दिया होता और उसके बाद जो सरकार बैठी होती उसके ऊपर तालिबान ने कब्जा कर लिया होता। लेकिन अभी तो यूएस बैठा ही था, अभी तो नाटो की फोर्सेस बैठी ही थी, कुछ परसेंटेज मैं कहूँ फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट वहाँ से उन्होंने विड्रॉ किया था और जैसे ही तालिबानियों ने चढ़ना शुरू किया था वो फिर से उसको रिस्टोर कर सकते थे, लेकिन उन्होंने रिस्टोर नहीं किया और खुद भी फंस गए, अपने, अपने ही सैनिकों का बलिदान भी किया, अपने ही लोगों का बलिदान भी किया और लगातार ये स्टेटमेंट भी आ रहे हैं। अब फ्रांस ने कहा कि हम इनको रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, ग्राउंड क्या था? उन्होंने कहा कि इन्होंने प्रॉमिस पूरा नहीं किया। जर्मनी कहता है आप अपना प्रॉमिस पूरा करिए, यूरोप पूरा कह रहा है अपना प्रॉमिस पूरा करिए, आपने प्रॉमिस टूटा। तो मैं समझ नहीं पाया कि आखिर तालिबान ने कब्जा कर लिया तो कौन सा प्रॉमिस? प्रॉमिस ह्यूमन राइट को लेकर, प्रॉमिस वहाँ महिलाओं की सुरक्षा को लेकर, प्रॉमिस वहाँ लोगों के खिलाफ काम नहीं करेगा, ये इस तरह के प्रॉमिस, ये हमारी फोर्सेस के खिलाफ नहीं करेंगे, ऐसा कुछ उन्होंने बोला। तो इसका मतलब है कि आपका पैक्ट था, उस पैक्ट के तहत ही आप तालिबान को सत्ता ट्रांसफ़र करना चाहते थे और सत्ता ट्रांसफ़र हुई भी। बस इतना है कि बाद में उसका जो अंत है वो अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि जिनके साथ आपकी डील होगी वही सब कुछ नहीं थे। यही कारण रहा होगा कि आप वहां बहुत सफल नहीं हो पाए। हाँ, लेकिन आप सत्ता तालिबान को देना चाहते थे, तालिबान को वहां बिठाना चाहते थे। और क्यों तालिबान को ही बिठाना चाहते थे आप?
आपने तालिबान के साथ ऐसा क्यों एग्रीमेंट कर लिया, प्रॉमिस और एग्रीमेंट तोड़ दिया, प्रॉमिस तोड़ दिया, जो इस तरह की बातें आपको करनी पड़ती हैं? क्योंकि सशक्त तालिबान, क्रूर तालिबान यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज के फेवर में है। क्यों फेवर में है? क्योंकि तालिबान अगर परेशान करेगा तो किसको करेगा? तालिबान परेशान करेगा तो रशा के अलायंसेस को करेगा। रशा के पास कौन-कौन से अलायंसेस हैं? रशा के पास उधर कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, ये सब रशा के आज के सीआईएस के पार्ट हैं, यानी कि कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स, जिसको कभी यूएसएसआर कहते थे। तो यूएसएसआर जैसी बाइंडिंग तो नहीं है, लेकिन सॉवरेन स्टेट हैं पर पार्ट उसी के हैं। तो वो वहां से तालिबान किसको परेशान करेगा? तालिबान रशा के खिलाफ ही आया था जो यूएस सपोर्ट से बना था, और अब तालिबान जो रशा के खिलाफ खड़ा हो जाएगा। दूसरी तरफ ईरान है, ईरान से यूएस की निपटती, तो ईरान में शियाज हैं, शिया को, और इधर ये सुन्नी हैं, तो उनको परेशान करेगा। इसके अलावा जब बात करेंगे आ, पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान को परेशान करेगा। इधर हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान को भी परेशान करेगा, और उधर चीन का शिनजियांग है, उनको परेशान करेगा। यानी कि तालिबान अगर सही से काम करता है, तालिबान सही से स्टैब्लिश Afghanistan में हो जाता है, तो इस्लामिक कैरेक्टर के अनुसार उसने इन सबको परेशान करना है। और ये जितने टेररिज्म से परेशान देश रहेंगे उतना यूएस के पक्ष में है, क्योंकि यूएस का दुश्मन नंबर वन कौन है आज? चाइना। दुश्मन नंबर टू कौन है जो लंबे समय से है? वो है रशा। यूएस को अगले 10 साल 15 साल में चैलेंज कौन कर रहा है? नरेंद्र मोदी सरकार बैठने के बाद जिस प्रकार से भारत ने स्पीड पकड़ी है और डिफेंस में जिस प्रकार से अपना काम किया है और जिस प्रकार से अपनी यूनिटी दिखाई है, और जैसे इस कोरोना में भी भारत निपटा है और विश्व को उसने एक मैसेज दिया है, और जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है, जो यहाँ की ग्रोथ है वो डबल डिजिट से भी ऊपर जा रही है, तो वो खतरे की बात तो है ही यूएस के लिए, क्योंकि भारत, सशक्त भारत उनके पक्ष में नहीं है। यानी कि भारत को भी वो परेशान करेगा। और पाकिस्तान का जो हाल है वो तो है ही है, ईरान उनसे उनकी पटती नहीं। यानी कि Afghanistan, सशक्त Afghanistan, मतलब तालिबान Afghanistan वेस्टर्न कंट्री और यूएस के 100% पक्ष में है। यही कारण है कि आपको मारकर भगाने के बावजूद आप एक बिलियन डॉलर की मदद ले लाना चाहते हैं यूरोप से, और आप 556 मिलियन डॉलर की मदद डायरेक्ट कर रहे हैं। तो किसको देंगे? आप Afghanistan में नहीं देंगे, आप तालिबान को देंगे। और तालिबान को देंगे तो तालिबान क्या करेगा ये हम सब जान ही रहे हैं कि तालिबान की सिचुएशन क्या है। और तालिबान के थ्रू मदद जाएगी तो तालिबान अपने आप को सशक्त करेगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे कभी आप टेररिज्म के नाम से पाकिस्तान को मदद करते थे और पाकिस्तान हिंदुस्तान को परेशान करता था, और लंबे समय तक हिंदुस्तान की जो ग्रोथ होनी चाहिए थी, क्योंकि हमसे बाद में चीन कम्युनिस्टों के हाथ में गया, हम 1947 में स्वतंत्र हुए, वो 1949 में कब्जा किया उन्होंने, लेकिन वो हमसे ज़्यादा तेज़ स्पीड में चल रहे हैं। उसी समय पर सिंगापुर भी आज़ाद हुआ था, लेकिन सिंगापुर कहाँ पहुँच गया। उसी समय बहुत सारे कंट्री ऐसे आज़ाद हुए थे जो बहुत तेज़ स्पीड से निकल गए, लेकिन हिंदुस्तान जैसे देशों में आपने पार्टीशन भी किया, मतलब अंग्रेजों ने पार्टीशन पार्टीशन करके गए और उसको फिर लगातार एड पाकिस्तान को ये तब से देते रहे कि वो हिंदुस्तान को परेशान करेगा। यही कारण है कि हिंदुस्तान पिछड़ गया। हिंदुस्तान पाकिस्तान से लड़ने में उसने समय ज़्यादा ख़राब किया और उसने अपनी प्रोग्रेस में समय कम दे पाया। आज ऐसे Afghanistan में तालिबान को इस्टेब्लिश करने का मतलब है कि फिर वही खेल जो 1947 में भारत के साथ खेला वो अंग्रेज़ों ने खेला था, यानी कि ब्रिटेन ने खेला था, आज वही खेल यूएस खेल रहा है। और जितने क्रिश्चियन कंट्री हैं वो सब यूएस के साथ है। उस समय जितने क्रिश्चियन कंट्री थे वो सब यूके के साथ खड़े दिखाई दे रहे थे। आज जितने क्रिश्चियन कंट्री हैं वो सब यूएस के साथ दिखाई दे रहे हैं और यूएस इसमें गेम खेल रहा है, भले ही उसको अपयश मिल रहा हो, लेकिन लॉन्ग टर्म पॉलिसी उनकी सफल होती दिखाई पड़ रही है। और ये जो इन्होंने डोनेशन वगैरह दिया है ये सिद्ध कर रहा है कि यूएस की मंशा क्या है। आपने मुझे सुना, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।